जनपत की सरकारी गर्ना विकास समीतियों एवं सरकारी चीनी मिल समीतियों के 100 अंसधारा क्रिशक सदस्यों को विप्राईश विधायक महिन रिपाल सिंग के दौरा एनेकसी भवन के सभागार में अंसपरमार पत्र का वित्रन किया गया जिसके संबन्द में पिप्राईश विधायक महिन रिपाल सिंग ने बताया कि सरकारी गर्ना विकास समीति द्वारा गर्ना किसानों का जो 200 रुपया अंस जमा रहता है जिसको देखते हुए पहली बार उत्तर प्रदेश सरकार के मुखी मंट्रियों के आदितिनाथ द्वारा लकनों से गर्ना किसानों को अंस प्रमार पत्र वित्रन करने का कारे करम किया गया जो कि पूरे प्रदेश में किया गया उसी करम में तीन गर्ना समीतियां पिप्राईश, सरदार नगर वा कैमपियर गंश के गर्ना किसानों को अंस प्रमार पत्र का वित्रन किया गया इस उसर पर DCO, जगदीश श्यादो, SPO, नीरज पटेल, अजीत पांडे, सती इस सिंग सहित, अने गन्ना किसान मौझूद रहें इस सम्बन में गुरखपुर नियों से बात किरते हुए पिप्राइश विधायक महिनरपाल सिंग ने कहा कुछ खिसानों को हर्थ जन्पत अस्तर पे जन्पत मुझा लेते हैं, अन्स प्रवालपत मानने जिजादिकारी, मानने पिधायक जी के स्वाटा हाँ कि इस वाटार को बहुत सभी बच्टायगा, इस इस सान भाईजों को सम्भूदित करके हुए फी, मान कि ना ए ए लिpsy की दृ बाह güव सम्भाइच गृप प्रवाद इस समय को बहुत सभी बच्टायगा, वस समय कार्वा समय को वसह दान जी स्वाढ़ आदे नाथ्षि कि स्करंशे विलाया है वी क्लाफ कर दिए कि प्रामा ज़िता हो किस हमें परजिका नाथ्षि कर दो कि युछ पाला कि अ éénजिन हुचा है यूर बड़े हम इंचाड़ था ऊपली जा कि अच्छानों का जो अंस दो सो रुपया जो जमा रहता है यह पहली वार उत्तर पुदेश की सरकार में इसका अंसर प्रमापत्र बित्रण करने का कारिकरम माने मुकमंत्री जी के द्वारा लखनों से इसकी सुभात की गई है उसी करम में दोरकपूर के एनेक्सी भावन में सभी जो हमारी तीनों जो समितिया प्राइश सर्दार नगर और कंपिया गंज के सभी सम्मानित अपने किसान भावियों को यहां पर बुला करके उनको उनके अंसर का प्रमापत्र बित्रण कर ये कारिकरम आयुजित के गया कितने लोगों पहार किया गया है। मैं समझता हूँ कि सौ लोगों को जो है आज इहां पर जो है अंस परमापत्र जो है उनको दिया गया।